हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग बहुत अच्छे हो। दोस्तों आज हम बात करेंगे Coast Guard yantrik और नाविक का। दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि आज से फॉर्म भराना शुरू हो चुका है, उसका डिटेल syllabus हम आज बात कर लेंगे, क्या कितने नंबर का पूछेगा, ठीक है। साथ ही साथ दोस्तों कितना टेंथ में और टेन प्लस टू में आपका मार्क्स है ताकि आपका admit card आ जाए। देखिए बहुत सारे लड़के हमसे ये सवाल पूछते हैं, सर कितना आखिर मिनिमम मार्क्स होना चाहिए हमारा बोर्ड में दोस्तों ताकि हमारा admit card आ सके, तो उस पर भी डिस्कस कर लेंगे। चलिए पहले वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों सबसे पहले टोटल पोस्ट 350 आपको पता है, अप्लाई करने के दोस्तों आज से यानी कि 2 जुलाई से 16 जुलाई तक है, ठीक है। ये सब तो आपको पता होगा। पोस्ट का नाम है दोस्तों navik GD 260, सबसे ज़्यादा इसी में सीट है। इसमें अगर योग्यता की बात करें टेन प्लस टू यानी दोस्तों इंटरमीडिएट होना चाहिए, फिजिक्स एंड मैथ आपका सब्जेक्ट होना चाहिए इंटरमीडिएट में, ध्यान रखिएगा, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। navik DB की बात करें 50 पोस्ट है, टेंथ में ओनली पास होना चाहिए। यांत्रिक में 40 पोस्ट है, इसमें टेंथ प्लस दोस्तों इंजीनियर में डिप्लोमा का डिग्री होना चाहिए वेरियस फील्ड में, जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स, मैकेनिकल, इलेक्ट्रीशियन में दोस्तों, टेलीकम्युनिकेशन में, तो ये सब आपका डिग्री होना चाहिए, ठीक है। तो ये दोस्तों आपको बेसिक जानकारी था, आपको पता होगा, ठीक है। देखिए फी की बात करें जनरल ओबीसी ईडब्ल्यू का ढाई सौ रुपये, एस सी एस टी का एक भी रुपये नहीं लग रहा है। सबसे इंपॉर्टेंट सवाल दोस्तों एज के बारे में, हमेशा ये हमसे सवाल पूछा जाता है, सर एज के बारे में डिटेल से आप बता दीजिए। देखिए 18 से 22 साल एज मांग रहा है। देखिए दोस्तों फॉर navik GD के लिए और यांत्रिक के लिए अगर आपका जन्म, ये ध्यान देखिएगा दोस्तों जो मैं बताने वाला हूँ इसी पर आपका दोस्तों फॉर्म डिपेंड करता है भराएगा कि नहीं भराएगा, ठीक है। एक फरवरी दो हज़ार दो, दो हज़ार दोस्तों, एक फरवरी दो हज़ार से लेकर इकतीस जनवरी 2004 के बीच अगर आपका जन्म हुआ है तो अभी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। किसके लिए दोस्तों? navik GD के लिए और यांत्रिक के लिए। और दोस्तों navik DB के लिए अगर आपका जन्म दोस्तों 1 अप्रैल 2000 से लेकर 31 मार्च 2004 के बीच है तभी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो आप देख लीजिएगा अगर आपका जन्म दोस्तों इनके बीच हुआ है तभी आप फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। देखिए दोस्तों एज में एज जो होता है दोस्तों इसमें बहुत सारे लड़कों का कन्फ्यूजन होता है, इसलिए हमने दोस्तों यहाँ पे लिख दिया है, ठीक है। तब भी कोई आपको डाउट होगा तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा, हम बता देंगे आपको, ठीक है। अब दोस्तों देखिए सवाल उठता है कि कितने परसेंट पर admit card आएगा। देखिए जैसा कि आपको पता है एसएसआर और डबल ए का दोस्तों कितना हाई कटअप गया है, क्योंकि ऑल इंडिया से मात्र 10,000 स्टूडेंट का ही admit card आने वाला था, तो किसी किसी स्टेट में 90 प्लस चल गया है, किसी में 88% था, ठीक है। तब इसमें क्या होता है दोस्तों देखिए, हालांकि दोस्तों इसमें देखिए admit card आ जाता है जितना मांगता है दोस्तों उतना क्राइटेरिया है उतना पर, लेकिन दोस्तों इस बार ऐसा होने वाला नहीं है। कम से कम आपका दोस्तों 70% है तभी आप अप्लाई करिएगा, नहीं तो आपका admit card आने वाला नहीं है, ठीक है। उस पर दोस्तों हम एक डिटेल्स वीडियो बना देंगे, ठीक है, पिछला बार का एनालिसिस करके कितना परसेंट पर admit card आया था पिछला बार, ठीक है। तो आप दोस्तों एक सेपरेटेड वीडियो बना देंगे, इसलिए आप मेरे चैनल को Subscribe करके बेल आइकन दबा दें, ठीक है। जैसे ही बेल आइकन आप दबाइएगा कोई भी नोटिफिकेशन आएगा आपको मिल जाएगा। अब दोस्तों syllabus पर डिस्कस कर लेते हैं, डिटेल syllabus क्या है। सबसे पहले आप समझिएगा सबसे पहले नाविक GD का syllabus discuss कर लेते हैं। इसमें दोस्तों दो सेक्शन होता है, ठीक है। तो सेक्शन वन, इसमें मैथ पूछेगा बीस नंबर का, ठीक है, यहाँ पर मैथ बीस नंबर का हो गया। इसके अलावा रीजनिंग दस नंबर का हो गया, ठीक है, जीए पाँच नंबर का हो गया, साइंस दस नंबर का, इंग्लिश पंद्रह नंबर का। टोटल कितना हो गया दोस्तों, सिक्सटी क्वेश्चन हो गया, ठीक है ये। उसके अलावा सेक्शन टू से फिजिक्स और मैथ पूछेगा पचास नंबर का, टोटल कितना हो गया, एक सौ दस नंबर का हो गया, ठीक है, सेक्शन वन और सेक्शन टू मिलाकर। तो एक सौ दस में आपको कितना मार्क्स करना है ध्यान से सुन लीजिएगा, करीब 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 दोस्तों सिक्सटी प्लस ही करना है आपको, ठीक है, तभी आपका रिजल्ट होगा। हालांकि ये दोस्तों ये अभी बता पाना संभव नहीं है कि एग्जाम के लेवल पर डिपेंड करता है कि किस प्रकार का प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है, लेकिन सिक्सटी प्लस आपका टारगेट होना चाहिए कोई भी कैटेगरी से हो। अब बात करते हैं दोस्तों नाविक DB का, ठीक है, इसका मतलब दोस्तों syllabus क्या है, science math reasoning GK reasoning, दोस्तों साइंस मैथ इंग्लिश जीए और दोस्तों रीजनिंग, ठीक है। सेक्शन वन में जो पूछा जाएगा दोस्तों वही, यानी सेक्शन वन क्या कहाँ पे लिखा हुआ है, सेक्शन वन यहाँ पे लिखा हुआ है। जैसे कि मैथ बीस नंबर का हो गया, साइंस दस नंबर का, इंग्लिश पंद्रह, रीजनिंग दोस्तों दस नंबर का और जीए पाँच नंबर का, तो वही इसमें पूछाएगा। इसका पोस्ट कितना है दोस्तों यहाँ पे देख लेते हैं, ओनली फिफ्टी है। तो सबसे ज़्यादा पोस्ट किसमें है दोस्तों, दो सौ साठ नाविक GD में है, तो इसी में सबसे ज़्यादा बच्चे अप्लाई करेंगे। तो आपको ये जो सेक्शन वन था और सेक्शन टू मैथ और दोस्तों फिजिक्स था, इसमें आपको अलग से पढ़ना है। तो ये आप syllabus समझ गए, केवल सेक्शन वन जो साठ नंबर का था, ठीक है। अब दोस्तों बात करते हैं yantrik में, ये अलग अलग दोस्तों सबसे इसी में टेढ़ा syllabus है, समझ लीजिएगा। साइंस मैथ इंग्लिश जीए और रीजनिंग, यानी कि सेक्शन वन सभी में रहेगा दोस्तों। कौन सा में, जो नाविक GD है और दोस्तों yantrik है, इसमें सेक्शन वन तो रहेगा साठ मार्क्स का। इसके अलावा क्या रहेगा, देखिए सेक्शन थ्री रहेगा इलेक्ट्रिकल डिप्लोमा इंजीनियरिंग में दोस्तों, आप कौन सा किए हैं उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। इलेक्ट्रिकल हो गया, इसके अलावा सेक्शन फोर में आ जाएगा इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, डिप्लोमा इंजीनियरिंग हो गया, और सेक्शन फाइव में दोस्तों क्या होगा, मैकेनिकल डिप्लोमा इंजीनियरिंग हो गया, ठीक है। ये तो दोस्तों पूछेगा ही पूछेगा, और सेक्शन वन सभी में पूछेगा yantrik में, तो ध्यान रखिएगा। क्या हो जाएगा दोस्तों, फिफ्टी मार्क्स का हो जाएगा ये है, ठीक है, तीस मिनट इसमें समय मिलेगा। और सेक्शन वन पूछेगा दोस्तों तो इसमें साठ क्वेश्चन आपको पता है सिक्सटी मिनट समय मिलेगा, सिक्सटी मार्क्स का ही रहेगा, मतलब समय मिलेगा पैंतालीस मिनट का, ठीक है। तो ये दोस्तों डिटेल syllabus के बारे में हो गया। कोई डाउट हो syllabus के बारे में तो आप कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। अब देखिए दोस्तों ये सवाल उठता है कि इसका सर बेस्ट बुक भी बता दीजिए। देखिए बेस्ट बुक हम दोस्तों ऑलरेडी एक वीडियो बना बना बैठे हैं, मतलब कहने का मतलब है कि बेस्ट बुक पे एक ऑलरेडी वीडियो बना हुआ है, उसका लिंक दोस्तों यहाँ पर आएगा, नहीं तो दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, जाकर वहाँ से देख लीजिएगा, ठीक है। अब दोस्तों सवाल उठता है कि प्रीवियस ईयर का कटअप कितना गया था, ये भी सवाल उठता है, तभी ना आपका प्रैक्टिस होगा, उतना मार्क्स आप कीजिएगा। देखिए उसका भी दोस्तों हम वीडियो ऑलरेडी बनाए थे। देखिए ये वैकेंसी दोस्तों पहले ही इसका नोटिफिकेशन मतलब आया नहीं था, फॉर्म भराने के डेट जैसे कि आपको मतलब पता है कि आज से शुरू होने वाला है, नोटिफिकेशन पहले ही आ गया था, ठीक है। तो उस टाइम हमने वीडियो बना दिया था बीस बाईस दिन पहले, ठीक है। उसका भी दोस्तों अगर आप कट ऑफ देखना चाहते हैं तो उसका भी लिंक यहाँ पर मिल जाएगा, जाकर देख लीजिएगा, ठीक है। दोस्तों कोई डाउट हो, कोई क्वेश्चन पूछना हो तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा। फिलहाल दोस्तों वीडियो में बस इतना ही रखते हैं, आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आता है आप मेरे चैनल को प्लीज Subscribe करके बेल आइकन दबाइएगा, वीडियो को लाइक और शेयर भी कीजिएगा। धन्यवाद।